Friends, how are you? कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरी channel literary comprehension with minaxi। तो आज का हमारा टॉपिक है Emily Dickinson, the great American poetess. इनका बर्थ हुआ था tenth of December 1830 in Amherst, Massachusetts में, और इनकी डेथ हुई थी fifteenth of May 1886 Amherst में। और इनका पूरा नाम था Emily Elizabeth Dickinson. Her father's name Edward Dickinson, a lawyer by profession. Her father has a dictatorial, passive and orthodox nature. He want to keep maintain his family into the framework of a traditional Christian ethics. जो उनके फादर थे वो पुरानी पुरानी रूढ़िवादी विचारों से जकड़े हुए थे, उसमें बिलीव करते थे और चाहते थे कि जो उनकी पूरी फैमिली है वो एक क्रिश्चियन एथिक्स जो हैं उनके, उनको फॉलो करते हुए चले, एक ट्रेडिशनल तरीके से रहे। बट एमिली तो इनके पूरे ही अपोज में थी, वो ये सब कुछ पसंद नहीं करती थी। ट्रेडिशन, ट्रेडिशनल जो वर्क थे और ट्रेडिशनल एथिक्स जो थे वो उन्हें पसंद नहीं थे। <coughs> सॉरी, बट उनकी जो मदर थी वो उन्हें काफ़ी फेवर करती थी और बहुत ही एक लविंग हाउसवाइफ थी एंड काफ़ी केयरिंग थी अपने बच्चों के लिए। उनका नाम था एमिली नॉरक्रॉस। उनके ब्रदर का नाम था विलियम ऑस्टिन और उनकी सिस्टर का नाम था लेवियाना नॉरक्रॉस। उन्हें विवियाना नाम से भी जानते हैं। इन्होंने ही after the death of Emily Dickinson इनकी एमिली की पोएम्स पब्लिश की थी। इनकी बहन ने वही इनकी पोएम्स लाइट में लाई थी। एंड इनकी एजुकेशन की बात कर लें हम तो इनकी एजुकेशन हुई थी एमहेरेस्ट एकेडमी में फॉर सेवन ईयर इन्होंने यहाँ स्टडी की। And then after Mount Holyoke female seminary में इन्होंने स्टडी की थी। यहाँ इन्होंने एडमिशन लिया था 1847 में और यहाँ इन्होंने कुछ समय स्टडी की अपनी बहन के साथ, लेकिन थोड़े ही समय बाद इन्होंने स्टडी छोड़ दी। इनके फादर कन्वेंशनल बिलीफ के होते हुए भी चाहते थे कि इनके बच्चे अच्छे से पढ़ें। इनके जो ब्रदर थे वो लॉयर बने एज हिज फादर एंड इनकी जो बहन थी उन्होंने भी आगे अपनी स्टडी जारी रखी, लेकिन एमिली समहाउ सोसाइटी से कट गई और उन्होंने घर में रहकर सेल्फ स्टडी करने को ही प्रेफरेंस दी। Some notable lines about Emily. यहाँ पर कुछ लाइन फैक्ट्स हैं अबाउट एमिली, ये हमें जान लेने बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये हमारी पोएट्री की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो एक पोएट होता है वो अपने समाज का दर्पण होता है, रिफ्लेक्शन ऑफ हर और हिज सोसाइटी होता है। तो अगर हम उसकी लाइफ को अच्छे से समझ लें तो हम समझ सकते हैं कि वो ऐसा क्यों लिखता है और वो अपनी पोएम्स में क्या लिखना चाहता है। तो और एमिली जी के साथ तो ये कुछ जानना ज़्यादा ही ज़रूरी है क्योंकि वो काफ़ी अलग थी, वो हम और आपकी तरह नहीं थी।
वो सोसाइटी में रहना प्रेफर नहीं करती थी, वो अकेले ही अलग कमरे में रहती थी, उनका कोई सोशल बिहेवियर नहीं था, न वो किसी के साथ जाती थी और न उनके साथ कोई आए, ये उन्हें पसंद था। तो let's read number one in childhood she seems to be happy. बचपन में तो ठीक ठाक थी और हैप्पी रहती थी, थोड़ा कम बोलती थी, क्वाइट चाइल्ड थी। बट जैसे जैसे वो बड़ी होती गई something unusual happen with her उनके साथ कुछ अलग सी चीज़ें हुई और उन्होंने सोसाइटी में आना जाना बंद कर दिया। Some says failure in love कुछ कहते थे कि ये उनकी फेलियर इन लव के कारण हुआ और कुछ कहते थे कि death of near and dear ones उनके कुछ प्यारे दोस्त उनसे दूर हो गए और किसी की डेथ हो गई तो इसका उन पर काफ़ी बुरा और नकारात्मक प्रभाव पड़ा, जिससे उन्हें सोसाइटी में आना जाना बंद कर दिया। And number two point is with the passage of time Emily became more and more eccentric and recluse and also shy by nature. जैसे समय बढ़ता गया वो और ज़्यादा एसेंट्रिक होते गई और सोसाइटीज़ में आना जाना उन्होंने बंद कर दिया और वो अपने नेचर स्वभाव से भी काफ़ी शर्मीली हो गई थी। She spend the last ten years of her life exclusively in her house garden and devoted herself in writing poetry. उन्होंने मतलब लास्ट के जो दस साल थे अपने जीवन के, जब उनकी डेथ हुई थी 1866 1886 में, तो उससे पहले के जो दस साल थे तो उन्होंने वो बिल्कुल ही अपने घर में गुजारे। वो अपने घर और गार्डन के अलावा कहीं नहीं जाती थी। उन्होंने अपनी सारी एनर्जी पोइट्री राइटिंग में लगा दी और इवन दो वो सिर्फ वाइट ड्रेस ही पहना करती थी, इसलिए उन्हें अक्सर कहा भी जाता है द लेडी इन वाइट, उन्हें द लेडी इन वाइट के रूप में जाना जाता है एमिली जी को। तो let's read something about her poetry. तो उनकी पोइट्री के विषय में हम पढ़ लेते हैं। She was a very private poetess and never thought of earning money and fame through her writings. देखो, पहले भी मैंने बता दिया कि वो काफ़ी प्राइवेट पोइटेस थी, उन्होंने कभी नहीं सोचा कि वो अपनी राइटिंग्स पब्लिश करें और नेम एंड फेम अचीव करें। उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था अपनी पोएम्स पब्लिश कराना। इवन दो एक दो बार उन्होंने अपनी पोएम्स पब्लिश करने को दी और पब्लिशर ने उन्हें उनमें कुछ चेंज करने को बोला, तो इमली बिल्कुल नहीं चाहती थी कि उनकी पोएम्स के साथ कोई छेड़छाड़ हो और कोई उन्हें कहे कि उन्हें उसमें रिफॉर्म करना है, तो वो पब्लिशर को पसंद नहीं करती थी और चाहती भी नहीं थी कि उनकी पोएम्स पब्लिश हों। उन्होंने टोटल 1800 पोएम्स लिखी थी अपनी लाइफ में and only 11 poems were published in her life time. केवल उनमें से 11 पोएम ही उनकी लाइफ टाइम में पब्लिश हुई। And after her death her sister Lavinia bring into the light of her poem. उनकी जो पोएम्स थी उनको प्रकाश में लाई इनकी जो बहन थी लेवियाना, इनकी डेथ के बाद। और इनकी पोएम, इन्होंने अपनी कुछ पोएम्स डेडिकेट की थी सुजैन हैंटिंग हेडिंगटन गिलबर्ट डिकिंसन को, जो इनकी सिस्टर इन लॉ थी। इनकी पोएम्स का जो पब्लिकेशन हुआ आफ्टर हर डेथ हुआ एंड uh, ये पब्लिश हुई थी 1890 में।
इनके ही कुछ पहचान के लोग थे, personal acquaintance, Thomas Wentworth Higginson and Mabel Loomis Todd. इन लोगों के द्वारा ये पोएम पब्लिश हुई थी 1890 में। लेकिन ये जो कलेक्शन आया था 1890 का, ये पूरी तरह से ओरिजिनल कलेक्शन नहीं था। Then after उसके बाद एक और कलेक्शन आया एमिली जी की पोएम का, जो पूरा अनअल्टर्ड था, जिसमें कोई चेंज नहीं किया गया था, जैसी उनकी पोएम थी वैसे ही दिखाई गई। ये कलेक्शन आया था 1955 में under the title the poems of Emily Dickinson करके, और ये पब्लिश किया था the great scholar Thomas H Johnson ने। और इन्होंने अपनी लाइफ में तो इसलिए कोई भी पोएम पब्लिश नहीं की। जो ये लास्ट वाला कलेक्शन था ये बिल्कुल अनअल्टर्ड था। And the characteristics of the Emily Dickinson's poem, तो उनकी पोएम्स की कुछ कैरेक्टरिस्टिक थी जो और पोएट्री और पोएट थे उस समय के उनसे डिफरेंट थी। Firstly she used usually short stanzas in her poem. वो अपनी पोएम्स में छोटे छोटे स्टेंजा लिखती थी, छोटे छोटे स्टेंजाओं में वो पोएम लिखती थी और उसकी पोएम कंसिस्ट ओनली टू और थ्री स्टेंजाज होती थी, केवल दो या तीन स्टेंजा में वो अपनी पोएम ख़त्म कर देती थी। उनकी जो सबसे बड़ी पोएम थी इज़ ओनली सिक्स स्टेंजा, उनमें केवल सिक्स स्टेंजा ही थे। और जो उनकी पोएम्स थी उनके जो स्टेंजा थे वो क्वाट्रेन में होते थे, चार पंक्तियों की एक स्टेंजा होता था, जस्ट लाइक बैलेट, जो बैलेट फॉर्म होती है इंग्लिश राइटिंग की, उसी की तरह उनकी पोएम हुआ करती थी। She possess the immense ability to express the great deal in just few words. उनके पास एक ऐसी क्वालिटी थी कि वो थोड़े ही शब्दों में बहुत ही ज़्यादा एक्सप्रेस कर देती थी, बहुत कुछ कह लेती थी। और जो उनकी नेक्स्ट क्वालिटी थी उनकी पोएट्री की, वो थी कैपिटलाइजेशन। वो कुछ वर्ड्स को कैपिटलाइज करके लिख देती थी पोएम के बीच में। She use abruptly capitalised that seem important. उन्हें लगता था कि जो वर्ड इंपॉर्टेंट हैं तो वो उन्हें कैपिटल कर देती थी और अदर्स को अनकैपिटलाइज्ड ही छोड़ दिया जाता था। एंड उनकी पोएम की एक और ख़ास बात है यूज़ ऑफ डैशेस। उनकी पोएम में उन्होंने फ्रिक्वेंट यूज़ किया डैशेस का instead of commas and full stop and punctuation marks. जो पंक्चुएशन मार्क्स होते हैं and other comma full stop होते हैं, उनकी जगह वो हर समय डैश का ही प्रयोग किया करती थी। And the rhyming scheme he she used वो थी स्लैंट राइम। वो हमेशा स्लैंट राइम यूज करती थी। स्लैंट राइम होता है बिटवीन टू वर्ड्स और टू फ्रेज के बीच में जो लाइन बोली राइम यूज़ की जाती है उसे स्लैंट राइम कहते हैं। जैसे वॉर्न शॉर्न, ये वर्ड्स के बीच में राइम बनाती है, not in the ending of line. और uh, जो ये होती है आपकी स्लैंट राइम्स, इसको अक्सर और नामों से भी जाना जाता है, जैसे sprung rhyme, off rhyme, lazy rhyme, near rhyme, half rhyme, ये सब इसके अदर नेम हैं। And let's read something about the themes of Dickinson's poetry. वैसे तो डिकिंसन की पोएट्री में वर्सटैलिटी थी थीम्स की, उन्होंने बहुत सारे थीम्स को लेके लिखा है, जैसे nature, religion, law, music and commerce and medicine and the identity of self, ये भी उनकी एक थीम थी। बट सम मेजर थीम थी जो इनमें से वो थी theme of love. First is one theme of love. जो उनकी थीम ऑफ लव थी वो ये सिंपली टू पीपल के बीच का लव नहीं था, उन, उससे कुछ ऊपर का लव वो दिखाते थे जो मेटाफिजिकल एंड स्पिरिचुअल होता था और अपनी टोन में। और ये मेटाफिजिकल और स्पिरिचुअल लव की जो वो बात करते थे वो अक्सर उनकी पोएम्स को फिलोसॉफिकल टच दे देता था एंड एम्बिगियस इन नेचर बना देता था आ, उनका जो लव था उनकी पोएम्स में। And the next theme is theme of death. उनकी पोएम की अगली थीम थी theme of death. The most prominent theme थी वो उनकी पोएम्स की, क्योंकि उन्होंने more than 500 poems death की थीम पे लिखी हैं। और जो उनकी थीम थी डेथ, वो डेथ को मैनिफेस्टेशन कैसे करते थे, एज क्रूसिफिक्शन, बरियल, ड्राउनिंग, ये सब चीज़ें होती थी जिससे वो डेथ को दिखाते थे। उनकी जो पोएम है जिसमें उन्होंने डेथ थीम पे लिखी हैं, I can not stop for death and others. And number third is the theme of immortality. उनकी जो इमॉर्टेलिटी की थीम थी वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। वो कहती थी कि डेथ क्या है, एक गेटवे है फॉर the immortality. वो कहती थी कि मृत्यु के द्वारा हम इमॉर्टेलिटी को प्राप्त कर सकते हैं। जो उनकी पोएम है I can not stop for death and I hear a fly buzz when I die, ये उनकी इमॉर्टेलिटी की थीम को दिखाती है कि कैसे मरने के बाद आदमी को इमॉर्टेलिटी प्राप्त हो जाती है। एंड the fourth one जो इम्पोर्टेंट थीम है उनकी वो है वुमेन। वुमेन पे भी इन्होंने काफ़ी लिखा है। Emily Dickinson through her free thinking and bold choice both in her work and work challenged many of the conventions of the time से लिव। जिस समय पर मैं वो रहती थी उस समय काफ़ी कन्वेंशंस थे कि फीमेल को ये नहीं करना चाहिए, वुमेंस को ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए। तो वो इसका फुले खुले रूप में अपोज करती थी और चैलेंज करती थी उस समय के कन्वेंशन को, उस समय के जो क्रिश्चियन एथिक्स थे अबाउट the women, उसको वो काफ़ी चैलेंज किया करती थी। उनकी एक पोयम है जो उनके इस रिबेलियस नेचर को दिखाती है। पोयम का टाइटल है they shut me up in prose. ये बहुत ही उनके विद्रोही नेचर को दिखाती है एज अ वुमेन, जो उन्हें सोसाइटी में झेलना पड़ता है। तो ये कुछ थीम, ये थीम, इन थीमों को लेकर डिकिंसन लिखा करती थी। तो अगर हमें डिकिंसन की पोइट्री को समझना है तो हमें उनकी एक पोएम देख लेनी है यहाँ पर, जिससे कि हम उनकी थीम और उनकी राइटिंग स्टाइल को आसानी से समझ सकें। Let's read a poem of Dickinson. यहाँ पर मैंने एक पोएम चूज़ की है उनकी, जो है the soul select her own society. जैसे कि डिकिंसन अपनी पोएम्स को कोई पर्टिकुलर टाइटल नहीं देते थे, तो उनकी जो पोएम्स की फर्स्ट लाइन होती थी वही टाइटल का काम करती थी। और ये जो पोएम है the soul select her own society, ये उन्होंने लिखी थी 1862 में। It is a lyric, ये एक लिरिक फॉर्म है और इसमें सिंगल स्पीकर है और सिंगल स्पीकर वो खुद ही इसमें स्पीकर हैं। ये कंक्लूजन निकल के आता है पोएम में से कि ये पोएम उन्होंने खुद ही बोली है, क्योंकि इस ये पोएम ऑटोबायोग्राफिकल टच के साथ है, जिसमें हमें उनकी झलक दिखती है कि ये पोएम में जो स्पीकर हैं वो उन्होंने खुद को ही रखा है। और इस पोएम की राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D E F E F. ये देखिए क्वाट्रेन फॉर्म में लिखी गई है, चार चार लाइन के स्टेंजा हैं जैसे बैलेट के होते हैं। So let's start the poem. The soul select her own society. जो सोल है, जो आत्मा है, वो अपनी खुद की सोसाइटी खुद ही सेलेक्ट करती है। Then shuts the door, और उसके बाद दरवाजे बंद कर देती है। To her divine majority present no more. अब उसने अपने दरवाजे बंद कर लिए हैं, अब उसके साथ और कोई नहीं आ सकता है। यहाँ पर वो कह इन इन पंक्तियों में फर्स्ट क्वार्टेट में वो कहती हैं कि उसकी आत्मा ने अपनी कुछ सोसाइटी सेलेक्ट कर ली है, अपने लिए कुछ पीपल सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके अलावा अब वो किसी को अपनी आत्मा में आने की, अपनी आत्मा के साथ घुलने मिलने की परमिशन नहीं दे सकती हैं। उन्होंने अब सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं। Next next stanza, second stanza जो है, unmoved she notes the chariots pausing at her low gate. अब वो बिल्कुल अनमूव्ड है, फिक्स्ड है, मतलब वो अब नहीं बदलेगी, भले ही <coughs> सॉरी कोई चैरियोट पे बैठ के आ जाए, कोई घोड़े पे बैठ के, पॉसिंग, पॉसिंग होता है कि स्टॉप एट हर डोर, उसके दरवाजे पे आ जाए, कोई घोड़े पे बैठ के भी आ जाए, कोई योद्धा आ जाए, वॉरियर आ जाए, तो वो तब भी अनमूव्ड रहेगी। वह अपने जो उसके दिल के दरवाजे हैं, अपनी सोल के दरवाजे वो नहीं खोलेगी। Unmoved an emperor be kneeling upon her mat. वो कहती है कि एम्परर, चाहे कोई एम्परर ही आ जाए या कोई बड़ा आदमी फ्रॉम our society आ जाए, तो वो उसे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसने अपनी सोसाइटी सिलेक्ट कर दी है। अगर यहाँ तक कि एम्परर भी अपने घुटनों पर झुकते हुए आ जाए, एन एम्परर बी नीलिंग, वो तब भी अनमूव्ड रहेगी। मीन्स टू से that वो तब भी अपने दरवाजे नहीं खोलने वाली है, वो अब फिक्स्ड है। अगर वो कोई उसके दरवाजे पर आ भी जाता है तो अब उसने अपने दरवाजे पूरी तरह बंद कर दिए हैं। And the last stanza is I have known her from an ample nation choose one. मैंने अब वो कहती है कि सारी दुनिया से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने अपने लिए एक चुन लिया है, choose one. Then close the walls of her attention like stone. और अब जो ये दरवाजे हैं वो just like a stone wall की तरह बंद हो चुके हैं, अब ये किसी के लिए भी नहीं खुलेंगे। तो इस पोएम से हम कह सकते हैं, हम उनकी राइम समझ सकते हैं और उनका लिखने का तरीका समझ सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि वो आ, कुछ लाइंस को, लाइंस में कुछ वर्ड्स को कैपिटल कर देती हैं और कुछ को स्मॉल ही रहने देती हैं। जैसे the soul select her own society, यहाँ पर उन्होंने सोल को ज़्यादा महत्व देना था और सोसाइटी को, तो उन्होंने देखिए इनके फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दी और औरों को अनकैपिटल ही रहने दिया है। And talk about rhyme, rhyming scheme की बात करें तो देखिए A B A B C D C D, society majority, door more, ऐसे इनकी राइमिंग स्कीम आगे बढ़ रही है। सो ये थी आज की हमारी पोएटेस, ग्रेट पोएटेस, जो काफ़ी साई नेचर की थी, Emily Dickinson.
और आज का चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। सो, जैसा तो मैं हमेशा बोलती हूँ keep smiling and be happy. Thank you to all my viewers. Thanks.